यहाँ पे हमारे पास ये क्वेश्चन है, हमने इसे इंटीग्रेट करना है, तो पहले अंदर वाले को हम इंटीग्रेट करेंगे और बाद में फिर हम लिमिट पुट कर देंगे। तो यहाँ पर इंटीग्रेट करने के लिए हमारे पास जो फंक्शन है वो है आई। सबसे पहले तो ये फाइव को बाहर लेते हैं, तो ये हमने लिया इस तरह से x square upon x square plus four x plus three. अच्छा, अब जो इंटीग्रेशन का पहला रूल है, मैंने उसका पहला रूल बना रखा है कि न्यूमरेटर की पावर अगर डिनोमिनेटर की पावर के इक्वल या ज़्यादा हो तो डिवाइड करते हैं। तो यहाँ पे न्यूमरेटर की पावर डिनोमिनेटर की पावर की इक्वल है, आप देख सकते हैं दोनों टू टू हैं, तो यहाँ पे हम डिवाइड करेंगे। तो ओके, एक बार गया x square plus four x plus three और फिर ये कटा, ये आया minus four x minus three, तो ये चेंज हो जाएगा फाइव और यहाँ पे one plus minus four x minus three upon x square plus four x plus three. ठीक है, ये हुआ फाइव। अच्छा, वन का इंटीग्रेशन तो ठीक है, ये हो जाएगा एक्स। ये माइनस दोनों से कॉमन आ रहा है तो मैंने माइनस ले लिया और यहाँ पे इंटीग्रेशन का सेम साइन ये लग गया, plus four x plus three, ठीक है, डी एक्स। तो ये हो जाएगा फाइव एक्स माइनस फाइव। और एक काम करते हैं, जो ये अंदर है इसको हम फ़िलहाल I one नाम इसको दे देते हैं क्योंकि इसका अलग से होगा। अब यहाँ पे ये जो डिनोमिनेटर है इसके हम फैक्टर्स कर सकते हैं। तो जब इसके फैक्टर्स होते हैं तो बेस्ट बेट ये है कि हम पार्शियल फ्रैक्शन से इसे इंटीग्रेट करें। तो सबसे पहले तो इसका पार्शियल फ्रैक्शन हम करेंगे four x plus three upon x square plus four x plus three. ये जो है डिनोमिनेटर फैक्टराइज हो सकता है, तो इसके फैक्टर्स ये हैं, आप अलग से इसके फैक्टर्स निकाल सकते हैं। तो x plus three b upon x plus one है ना, तो ये हो जाएगा four x plus three equals to plus b. मैंने एलसीएम लेके डिनोमिनेटर हटा दिए हैं। अगर आपने प्रीवियस एक्सरसाइजेज अच्छे से की हैं तो आपको सब समझ आ रहा होगा कि कैसे हम कर रहे हैं। यहाँ ये हो गया a x plus a plus b x plus three b, तो एक्स कॉमन आएगा तो a plus b plus a plus three b, और इधर क्या है फोर एक्स प्लस थ्री।
अब कंपेयर करेंगे हम तो a plus B जो है that is four coefficient of x and a plus three b यह है थ्री, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे minus two b is one और इससे आ चुका है b equals to minus half, और ये हम पुट करेंगे किसी भी एक में, दोनों इक्वेशंस में से, चलो इसमें पुट कर देते हैं, तो a हमें मिल जाएगा four plus half and that is nine upon two. तो इस वजह से अब जो I one है ये हो जाएगा I one जो है इंटीग्रेशन, और यहाँ पे a है nine upon two and b minus half, तो a upon x plus three है ना, तो यानी a upon x plus three plus b upon x plus one. Okay, तो ये हो जाएगा nine upon two integration one upon x plus three d x minus half integration x plus one d x. Nine upon two log x plus three minus half, और ये भी लॉग में आएगा एक्स प्लस वन, कांस्टेंट लगाने की आवश्यकता नहीं है। I one ये आ चुका है, तो जो आई है हमारा integral that is five x minus five I one, तो यहाँ पर nine upon two log x plus three minus half log x plus one, ठीक है ना। I one हमने यहाँ पे पुट कर दिया, ये जो हमारा आई था। और अब हम लिमिट यहाँ पे लगाएंगे, तो जो हमारे पास ये इंटीग्रल था इसे इंटीग्रेट करके ये आ चुका है। अब because limit ये है वन टू टू, क्वेश्चन में लिमिट वन टू टू है, तो ये भी इसमें लिमिट वन टू टू लग जाएगी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि काफ़ी सारे यहाँ पे माइनस हैं, यहाँ पर हम इनको सेपरेट कर सकते हैं। देखो ये कैसे होगा, पहले ये है फाइव बाहर आ जाएगा और x पे लिमिट लगा देंगे हम, ठीक, माइनस फाइव है और यहाँ पर ये है, तो इवन नाइन अपॉन टू भी हम बाहर लिख सकते हैं और limit log x plus three. एक काम करते हैं, इस फाइव इस फाइव को बाहर लेके आ जाते हैं। ये लिमिट हम इस पे लगाएंगे one to two minus half, और ये जो है इस पे भी लिमिट लगा देंगे हम वन टू टू। अब आप ये देखो, अच्छे से इसको अंडरस्टैंड करो, एब्जॉर्ब करो किस तरह से हुआ है। ये फाइव हमने यहाँ पे कॉमन ले लिया और अंदर इस पर लिमिट लगा दी और अंदर भी हमने इनको सेपरेट कर दिया है। तो ऐसे हम आराम से सेपरेट कर सकते हैं, इससे कैलकुलेशन बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट हो जाती है। Two minus one, upper limit minus lower limit, ये फाइव बाहर है, अच्छा नाइन अपॉन टू और log five minus log four, ठीक है, minus half log three minus log two, और ये हो जाएगा, ये तो फाइव आ जाएगा, five into one is five minus five, और यहाँ पे है nine upon two log five upon four minus half log three upon two, और ये हमारा आंसर आ चुका है। ओके।